सनातन धर्म में चैत्र पूर्णिमा धूमधाम और भव्यता के साथ मनाई जाती है। यह गुड़ी पड़वा और चैत्र नवरात्र के बाद आती है। इसे चैती पूनम के नाम से भी जाना जाता है। इस साल चैत्र पूर्णिमा 23 अप्रैल को मनाई जाएगी। वहीं इस दिन भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी और चंद्र देव की पूजा का विधान है। ऐसा माना जाता है कि अगर इस तिथि पर किसी भी प्रकार की धार्मिक और आध्यात्मिक विधियां की जाए तो इसके परिणाम तुरंत देखने को मिलते हैं। वहीं इस दिन हनुमान जयंती भी मनाई जाती है। पंचांग के अनुसार चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को अंजनी पुत्र हनुमान जी का जन्म हुआ था। हनुमान जी को सात चिरंजीवियों में से एक माना जाता है, यानी वो कलयुग में भी जीवित हैं। बल, बुद्धि और विद्या देने वाले हनुमान जी की जयंती के दिन अगर आप कुछ उपाय करते हैं तो आपकी सारी परेशानियों का अंत हो सकता है। नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bhakti Veda. ज्योतिष शास्त्र के अनुसार चैत्र पूर्णिमा के दिन दान का भी विशेष महत्व होता है। आइए जानते हैं कि इस दिन किस चीज का दान करना चाहिए। इस साल चैत्र मास की पूर्णिमा तिथि 23 अप्रैल को सुबह तीन बजकर पच्चीस मिनट बजे शुरू होगी। इसका समापन अगले दिन 24 अप्रैल को सुबह पाँच बजकर अठारह मिनट बजे होगा। उदया तिथि के अनुसार चैत्र पूर्णिमा का व्रत और स्नानदान 23 अप्रैल को किया जाएगा। किसी तरह की विशेष पूजा करना चाहते हैं तो इसे 23 अप्रैल को ही करें। चैत्र पूर्णिमा का दिन दान पुण्य के लिए बहुत शुभ माना जाता है। कहा जाता है कि इस दिन चावल का दान करना बहुत शुभ होता है। हालांकि इसके अलावा आप खीर का दान भी कर सकते हैं। खीर केवल चावल से बनी होनी चाहिए। इस उपाय को करने से घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहती है। चैत्र पूर्णिमा के दिन दूध और दही का दान करने से कुंडली में चंद्रमा मजबूत होता है। इस दिन सुबह जल्दी उठकर पवित्र स्नान करें। इसके बाद विधि विधान से पूजा करें। दूध, दही आदि का दान कर सकते हैं। ऐसा करने से मानसिक तनाव दूर होता है, तरक्की के नए रास्ते खुलते हैं, आर्थिक परेशानियों से भी छुटकारा मिलता है। इसके अलावा चैत्र पूर्णिमा पर आप सफेद वस्त्र का दान करते हैं तो आपकी कुंडली का चंद्र दोष दूर होगा। चैत्र पूर्णिमा के अवसर पर आप चाहें तो अपनी क्षमता के अनुसार चांदी का दान कर सकते हैं। इसके अलावा आप मोती भी दान कर सकते हैं। चैत्र पूर्णिमा पर चंद्रमा की पूजा में सफेद फूलों का उपयोग करें और श्वेत पुष्प का दान कर सकते हैं। चैत्र पूर्णिमा के दिन इन वस्तुओं का दान करने से चंद्र देव प्रसन्न होते हैं। उनके सकारात्मक प्रभाव से जीवन में सुख और समृद्धि बढ़ती है। जिनकी कुंडली में चंद्रमा का दोष है, वे लोग भी इन वस्तुओं का दान कर सकते हैं, उनको लाभ मिलेगा।